नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Shukla UP Board High School के इस नंबर वन चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आशा है आप जिंदा जानदार और ज़बरदस्त होंगे। तो आज हम क्या है, एक नए बेहतरीन चैप्टर को लेकर आए हैं जिसमें क्या है आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है, खास करके इन जो जितने मैं टॉपिक से लेकर आया हूँ ना, इनमें आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है कि यार ये क्या चीज़ है, इसमें क्या क्या हो रहा है, क्या समानताएँ क्या असमानताएँ, अंतर क्या है। हम लोग हमेशा इसमें परेशान रहते हैं। तो ये जो परेशानी है ना, आज एकदम से आपकी दूर हो जाएगी। तो बस क्या है, मन लगा के पढ़ते रहो, जो भी दूरी है ना, मतलब कि जो भी डाउट है सब एकदम क्लियर हो जाएगा। सारी दूरियां आपकी इससे डाउट से खत्म होने वाली है, आपको एकदम मजा आ जाएगा। क्या है कि यार ऐसा पढ़ाया जाता है तो यार सब कुछ समझ में आ जाता है। तो जो हमारे जो प्रॉब्लम्स है ना, ये निलंबन की और कोलाइडल की, वो एकदम से क्लियर करने वाले हैं। तो क्या है, बस मन लगा के अंत तक इस क्लास को जरूर देखना। देखो, कोई चीज़ का अगर प्रारंभ किए और अंत नहीं किए ना, तो फिर मज़ा तो आने वाला नहीं है। बस थोड़ा सा धैर्य बनाओ, पेशेंस रखो, किसी चीज़ को समझना है तो टाइम दो, बिना टाइम देने के कुछ भी होने वाला नहीं है। टाइम दोगे सब कुछ होगा, किसी को भी समय दो, कहीं पर भी समय दो, जब आप समय देना सीख जाएंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। तो ये इसमें आपका क्या अक्सर टॉपिक, ये तो नहीं, ये तो विलयन है, क्योंकि देखो हमारा निलंबन में भी विलयन है और कोलाइडल में भी विलयन है। तो पहले ये विलयन क्या होता है, पहले ये तो समझ लेना ना कि विलयन ही क्या, हम यही नहीं समझे, आगे बढ़े जा रहे बढ़े जा रहे हैं। तो पहले हम विलयन को जान लेते हैं, देन फिर आगे बात करेंगे। क्या रहा है, दो या दो से अधिक पदार्थों को मिलाने से बने समांगी मिश्रण को हम विलयन कहते हैं। अच्छा, समांगी मिश्रण क्या होता है? देखो एक काम करो, क्या है कि आप चीनी और पानी को मिला दो, चीनी और पानी को मिलाओ, घोल डालो। अब इसके बाद ढूंढ के दिखाओ चीनी कहाँ है, चीनी गायब हो गई। तो ये ऐसा मिश्रण जिसमें आप दोबारा उस चीज़ को देख ना सके, चीनी अलग दिखाई दे रहा, पानी अलग, ऐसा तो होने वाला नहीं। शरबत बनने के बाद दोनों मिल जाता है, दिखाई नहीं देता है। तो ऐसे मिश्रण को, ऐसे समांगी मिश्रण को हम कहते हैं अपना प्यारा विलयन महोदय कहलाता है। क्या कहलाता है? विलयन कहलाता है। यहाँ तक मुझे पता है बच्चों को क्लियर हो गया कि, कि विलयन क्या होता है। कह रहा फिर से बात बता रहा हूँ, दो या दो से अधिक, कभी एक चीज़ का तो हो ही नहीं सकता। अब पानी को पानी से मिलाओ, विलयन तैयार हो जाएगा, कभी नहीं। तो कह रहा है दो या दो से अधिक पदार्थों के मिलाने से बनने वाले समांगी मिश्रण को, कैसे मिश्रण को? समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं। बस सिंपल, इससे ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है यार, काहे परेशान हो रही हो। विलयन के अवयवों को संगठन को निश्चित सीमा तक परिवर्तित किया जा सकता है। विलयन के अवयवों को किसी यांत्रिक विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है। आप क्या कहे, आज चीनी और पानी को मिला लिए, क्या मिलाई? चीनी और पानी को मिलाए, और कहे कि आज हम इसमें मोटर लगाएंगे और मोटर से इसको अलग करेंगे, आज शरबत से हम चीनी को छान के निकालेंगे, निकाल के दिखाओ वाला, राज है क्या आपका? अरे कुछ नहीं होने वाला। तो हम क्या है, यांत्रिक विधियों द्वारा उसको अलग नहीं कर, छान के निकाल के दिखाओ बोला क्या छलनी लगाए, हम पानी डालेंगे, चीनी हमारा निकल आएगा, कभी नहीं आए। आपको गर्म करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अगर चीनी को निकालना है तो गरम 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 करेंगे तो निकल आएगा, लेकिन चलो वो तो आपका एक अलग विलयन का एक अलग मैटर है। अभी तो हम ये जानने वाले थे विलयन क्या होता है, हमने बताया था नमक और जलीय विलयन है, जल का विलयन हमारे मतलब नमक मिला दो और जल मिला दो तो ये जो मिश्रण तैयार होगा ना वही हमारा विलयन होगा। विलयन में क्या होता है? विलायक होता है और विलेय होता है, जिसमें हम किसी चीज को मिलाते हैं, लाइक पानी, पानी हमारा पानी गाना है ना, मैं पानी पानी हो गई, तो क्या है पानी हमारा क्या है, विलायक है, और चीन जो हमारा विलेय क्या है वो चीनी है। चीनी चीनी हिंदू हिंदी चीनी भाई भाई, लेकिन चीनी चीनी नहीं है, वो गधे हैं, दिन भर लड़ाई करना उनका काम है। तो हमें, हम तो नहीं है, हम तो बुद्धिमान हैं, इंडियंस आर इंटेलिजेंट पर्सन, तो हम क्या है, हम लोग बुद्धिमान लोग हैं, वो तो इतने इतने छोटे छोटे भाटे भर के तो होते हैं, हमें उनसे क्या ले देना, हम लोग पढ़ेंगे हम निलंबन क्या है। तो देखो यही एक टॉपिक है ये, और एक कोलाइडल विलयन, हमारे आसपास के पदार्थ वाले जो शुद्ध हैं क्या हमारे पास के, इस चैप्टर का सबसे मतलब कि कंफ्यूजिंग जो टॉपिक्स होते हैं यही हमारा निलंबन होता है और एक कोलाइडल होता है। हम अक्सर बच्चों को देखें कि अब बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज रहते हैं कि कैसे होगा सब थोड़ा क्लियर, तो आइए हम इसको बैठ करके ढंग से क्लियर करते हैं और समझते हैं कि होता क्या है। बस बच्चा अंत तक साथ देना, हम साथ नहीं छोड़ने वाले। आप भले साथ दें लेकिन हम, मैं पता है मेरा बच्चा साथ नहीं छोड़ेगा, मन लगा क्लास देखेगा। तो क्या था, निलंबन एक घोल में मिश्रित, निलंबन एक घोल में मिश्रित कई कणों को एक विषम मिश्रण है। कैसा मिश्रण है? विषम मिश्रण है जो लगभग एक हजार नैनोमीटर तक होता है। नैनोमीटर को एनएम करके भी लिख देते हैं, मतलब ये विषम मिश्रण होता है दो या दो से अधिक यौगिकों का, ठीक है। यह इस रूप में कि इसके माइक्रोस्कोप और नंगी आंखों से भी देखा जा सकता है। अब कैसा, एक काम करो, क्या करो, अब यहाँ पे चीनी और पानी मत मिलाओ, एक काम करो चौक लो, क्या लो, चौक लो, चौक का चूर्ण बनाओ और उसको पानी में मिला दो। क्या करोगे, जब उसको पानी में मिलाओ और घोल दो, यानी मिला के कुछ देर बाद देख रहे हो, फिर अब जब उसको देखोगे तो वो क्या चौक बैठ जाएगी हमें, तो वो तो ऐसा मिश्रण जब हम उसको हिला देंगे तो उसमें चौक हमें तैरती हुई दिखाई देगी। क्या होगी, तैरती हुई दिखाई देगी। तो इस प्रकार का जो मिश्रण होता है वो हमारा विषम मिश्रण होता है। क्या होता है, विषम मिश्रण होता है, जिसको हम माइक्रोस्कोप और नंगी आंखों से भी देख सकते हैं। लाइक अगर ये हमारा क्या है, एक बाटली है, बाटली में ये हमारा पानी भरा है, क्या भरा है, पानी भरा है, और इसमें हम क्या कर रहे हैं भैया, हम भैया चौक लें, क्या लो, चौक लिए, चौक को ऐसे उसके जो कण होंगे ना इसमें हम बढ़िया अपने से देख सकते हैं। बट एक बात जान लेना, स्टील के ग्लास मत ले लेना कि हम स्टील के ग्लास में देखेंगे, वहाँ नहीं खेना दिखेगा वो हमें देखना पड़ेगा, तो ऐसा पारदर्शी वाला देना, कांच की गिलास ले लेना, वहाँ पे हमें दिखाई देगा। तो वही कह रहा है, इसके अलावा यह पर्याप्त आकार के ठोस कणों का मिश्रण है जो अवसादन से भी गुजर सकता है। तो एकदम बस सिंपल याद रखना कि जो इसके जो कण होंगे वो ठोस के कण होंगे जो हमें दिखाई देंगे। बस सिंपल, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं, बट इतना समझो कि इसके विलयन जो होता है, मतलब जो इसका विलयन होगा उसके कण हमें बराबर रूप से दिखाई देंगे कि हाँ इसमें हमने मिलाया क्या है। बस इतना सिंपल याद रखना। तो अब निलंबन क्या कहता है, तो कह रहा है निलंबन भैया ये हमारे परिभाषा आ रही है, तो ये कह रहे हैं कि, कि निलंबन को एक विषम मिश्रण के रूप में परिभाषित किया गया है। कैसा विषम मिश्रण? अब ये कैसा मिश्रण? विषम मिश्रण है ना, इसमें चीजें दिखाई दे रही कि नहीं दे रही? बिल्कुल दे रही है। तो विषम मिश्रण के रूप में परिभाषित की है जिसमें ठोस कण तरल में घुले बिना पूरे तरल में फैल जाते हैं। अब बताओ चीनी को जैसे हम घोलेंगे पूरे में घुल जाएगा? नहीं, बिल्कुल घुल जाएगा, लेकिन इसमें जो ये चौक के कण है ये कदापि नहीं घुलने वाले, इसमें पड़े रहेंगे, इसमें मिक्स हो जाएंगे, लेकिन पूर्णतः मिक्स नहीं होंगे, वो हम उसको अलग-अलग देख सकेंगे, याद रखना। तो यह क्या है, निलंबन को एक विषम का है, विषम मिश्रण के रूप में परिभाषित किया गया है जिसमें ठोस कण तरल में घुले बिना तरल में फैल जाते, उसमें पूरे में फैल जाएंगे लेकिन उसमें घुलेंगे नहीं कि एकदम से मिल गए ना। ऐसे जैसे चीनी या चीनी और हम और पानी को मिला देते हैं तो मिल जाता, तो इसके साथ ही खेला होगा ही नहीं करेगा। ये कहेगा हम तो ऐसे नहीं खे मान के रहेंगे, जो करना हो कर लो, क्या है जो करना कर लो, मैंने तो ऐसे मिलने वाला नहीं है। तो क्या है निलंबन के उदाहरण क्या है, जैसे पानी में रेत को मिला दो, क्या करो, अब पानी लिए भैया, ये हमने इसमें पानी भर लिया, ये आपने इसमें क्या कर लिया, पानी भर लिया। अब पानी के बाद इसमें आपने रेत डाली, क्या कर दी, रेत डाल दी, क्या रेत। अब बताओ जब कुछ देर बाद आप देखोगे तो रेत तो बैठ जाएगी, लेकिन अगर आप उसको डंडी लो ऐसे हिला दो, कोई स्टिक लो उससे हिला दो, तो कुछ देर बाद आप देखेंगे बालू इसमें पूरे में मिक्स होकर तैरने लगेगा, इसमें पूरे में फैल जाएगा। तो ऐसे मिश्रण को हम क्या कहते हैं, निलंबन कहेंगे। तो यानी तरफ से जो इसके कण होंगे वो कण कैसे होंगे, निलंबित कण होंगे। क्या होंगे, निलंबित कण होंगे। याद रखना भैया मेरे करेजा, बहुत ज्यादा डाउट रहता है बच्चों का, बस यार इसको पढ़ के जाना, एग्जाम में एक नंबर कहीं काट दे तो तब बताना। तो आगे मटमैला पानी, जैसे क्या है, नाली का पानी भर लाओ, अरे मत नाली मत भरना, कहीं ये काम करना तुम ऐसा पानी लो जिसमें मिट्टी हो, क्या है वो मिट्टी। अब मिट्टी को हल्का थोड़ा उसे कर दोगे तो मिट्टी ऊपर आ जाएगी, तब तो गंदा हो जाएगा, लेकिन देर बाद फिर बैठ जाएगी, तो मिट्टी तो उसमें मिलने वाली नहीं है। जब देखो नदी किनारे आप जाओ, कहीं पर जाओ तो मिट्टी उसमें जब कुछ देर बाद होता है बैठ जाती है, या फिर बरसात होती है तो पहले तो पानी गंदा हो जाता है, लेकिन धीरे धीरे जब पानी बैठ जाता है तो पानी में साफ दिखाई देना था, तो वो भी हमारा निलंबन के उदाहरण है। मैग्नीशिया या क्या है, मैग्नीशिया का दूध, आगे बुझे हुए चूने का उपयोग सफ़ेदी के लिए जब किया जाता है तो उसमें जब चूने को ऐसे ऐसे घोल, जब हम पेंट करने के लिए यूज़ करते हैं ना, चूना लाते हैं, जब उसमें घोल देते हैं तो, तो पूरा घुल जाता है, लेकिन आप कुछ देर बाद फिर देखिए क्या वो नीचे बैठ जाता है। तो ये हमारे निलंबन के कुछ उदाहरण हैं। पानी में चौक को मिला दो, मैंने हमने अभी बता चुका, अगर पानी में आप क्या करें, चौक को मिला दीजिए, जब उसमें देखेंगे ऐसे तो उसमें मिला रहेगा, लेकिन उसके कण हमें दिखाई देंगे, कहेंगे घुल गया, लेकिन घुलता नहीं है, वो उसमें दिखाई देगा। तो वही कहेगा निलंबित कण उसमें हमें दिखाई देते रहेंगे। अच्छा, ये निलंबन के गुण क्या होते हैं, मतलब कुछ अभी तो गुण तो हम देख लें, मतलब कुछ होगा ना इसके बारे में, क्या प्रॉपर्टीज रखता है, क्या इसके अंदर है ऐसा। तो कह रहा है यह ठोस कणों को एक विषमांगी मिश्रण होता है। कैसे? ठोस कणों का, अब देखो चौक ठोस कण है, बालू ठोस कण है, तो वही कह रहा है तो यह ठोस कणों का एक समांगी मिश्रण है, विषमांगी मिश्रण है। इसमें मौजूद कणों को नंगी आंखों से देख सकते हैं, बिल्कुल आप बालू को तो देख ही सकते हैं, झूठ मत बोलना, देख तो सकते ही हो। आपका जो हम तो ना देखेंगे सर, हम तो हमें दिखाई नहीं दे रहा, हम, हम आंख मूंद लेंगे कैसे दिखाई देगा। अब तुम आंखें मूंद लोगे सही में नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर आंख खोलोगे तो आपको बालू उसमें तैरती हुई दिखाई देगी। व्यास सीमा लगभग एक हजार एन एम है, जो एक समाधान से लगभग हमारा समाधान मतलब यहाँ पे समाधान है, समाधान सॉल्यूशन, क्या है सॉल्यूशन, यानी हमारा विलयन, विलयन से लगभग सौ एक मतलब कि सौ गुना ज्यादा बड़ा होगा। एक निलंबन यानी जो टिंडल है प्रभाव दिखाता है, क्या करता है, जो निलंबन होता है ना टिंडल प्रभाव दिखाता है। इसमें गुजरने वाला प्रकाश की किरण बिखेरने की क्षमता होती है। ऐसा विलयन के कणों को बड़े बड़े आकार का होता है। आप देखो इसमें क्या करते हैं, अब इसमें कण जो होते हैं ना, ये प्रकाश की किरणों को यहाँ पे आप दिखाई दे रहा होगा, जो फैराडे का जो टिंडल में है, ये क्या कर, जब इसमें आप लाइट मारेंगे तो इससे गुजर जाएगी, लेकिन देखो इसमें से तो लाइट को मार्ग नहीं दिखाई दे रहा है। जब विलयन हमारा एकदम से सॉल्यूशन अच्छा है तो उसमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन जब इसमें जो ठोस के कण है ना उसके वजह से वो पता चल रहा है कि प्रकाश कैसे जा रहा है। तो इसमें जो प्रकाश का जो मार्ग होगा, वो जो रास्ता होगी दिखाई देंगी, साथ में जो इसके कण होंगे ना वो और भी चमकते हुए दिखाई देंगे। तो इस प्रकार जो होता है ना, जो निलंबन होना, निलंबन ये किसके गुण, टिंडल प्रभाव के गुण को प्रदर्शित करता है। ये बात याद रखना। पूछ लेता है कि निलंबन क्या हमारा ये टिंडल का गुण प्रदर्शित करता है, बता देना बिल्कुल करता है, हंड्रेड परसेंट करता है। क्यों करता है? कहते हैं लास्ट सर ने पढ़ाया है कि निलंबन का गुण का फॉलो करता है, बस काम खत्म यहीं पर। क्योंकि भैया हमारा जो ये इसमें निलंबन होता है एक विषमांगी मिश्रण होता है, इसमें जो ठोस कण होते हैं जब प्रकाश की किरण से गुजरता है तो ये चमकने लगते हैं और साथ में जहां से प्रकाश कण जाता है वहां पे हमको रास्ता दिखाई देता है। बात बता देना, समझा देना उनको अच्छे से कि ऐसा होता है, इसके अलावा कुछ नहीं होता, बस हम समझ चुके हैं, दोबारा हमें कंफ्यूज ना करें, क्योंकि कंफ्यूजन के बाद कुछ गड़बड़ हो जाएगा। अन्य भी क्या है, इन्हें अस्थिर कहा जाता है, अस्थिर कहा जाता है। जैसे बताओ बालू है, अरे यार ये भी टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है। अब आगे देखो, अब आप आपने क्या किया था, एक बीकर लिया था, इसमें आपने क्या किया था, पानी लिया था, ऐसे भर लिया था। पानी के बाद आपने इसमें बालू डाला, क्या डाला, बालू डाला। ये अस्थिर होता है, आप बालू को घोल लिए मत डालिए, कुछ देर बाद होगा उसमें पूरा बालू बैठ जाएगा। चौक को आप डालिए, कुछ देर बाद होगा चौक उसमें बैठ जाएगी। आप चूने को जब घोल रहे हैं ना पानी में, आप चूने को मतलब दोबारा हिलाइए ना, वो पूरा बैठ जाएगा, ऊपर एकदम आपका साफ साफ पानी दिखाई देगा। तो वही कह रहा है कि अस्थिर कहा जाता है क्योंकि कुछ समय बाद शांत हो जाते हैं और इस अस्थिर स्थिति में निलंबन टिंडल प्रभाव नहीं दिखाता है। अब जब वो शांत हो जाएगा तो आप यहाँ पर देखिए, मान लीजिए यहाँ पर भी भारे होते तो यहाँ पे क्या होगा, वो साथ बालू हमारा ऐसे बैठ जाएगा, और जब बैठ जाएगा तो पानी एकदम फिर से साफ हो जाएगा, और जब पूरा पानी साफ हो जाएगा तो उसमें तो कण होंगे नहीं जो चमकेंगे। तो इसके वजह से क्या हो जाएगा, हमारा जो टिंडल प्रभाव था वो टिंडल प्रभाव अब दिखाई नहीं देगा। तो क्लियर रखना कि भाई ये हम निलंबन में क्या होता है, टिंडल प्रभाव तभी तक दिखाई देता है जब तक जो उसमें कण है ना, ठोस के कण, वो घूमते हो, उसको आपने हिलाया हुआ हो। अगर आप उसको हिलाएंगे नहीं, जब उसका जो कण होगा अगर वो जब बैठ जाएगा तो टिंडल प्रभाव नहीं दिखाई देगा, लेकिन अगर हमने उसको हिलाया है तब उसका टिंडल प्रभाव दिखाई देगा। ढंग से बताना, किसी को ऐसे मत बोलते हैं हाँ ऐसे होता है। तो अब क्या कर रहा है, निलंबन के कण फिल्टर पेपर से गुजरने में असमर्थ होते हैं, इसलिए इन्हें निस्पंदन प्रक्रिया का उपयोग करके अलग किया जाता है। मतलब इसको फिल्टर पेपर से हम इसको अलग नहीं कर सकते हैं, तो इसके लिए हमें निस्पंदन पेपर का यूज किया जाता है, याद रखना। अब आया हमारा दूसरा खतरनाक टॉपिक जिसमें बच्चे कहते हैं सर ये भी नहीं समझाया, प्लीज इसको हमको समझा दीजिए, नहीं तो हमारे ऐनो चमन जितने अरे आरामो चमन जो भी होता क्या बोलते हैं, एक गाना है ना, चैनो अमन, क्या है हमारा चैनो अमन खो गया, हमारी नींद हराम हो चुकी है, हमें समझ नहीं आ रहा कितना करें कोशिश, समझ ही नहीं आता। अरे हम है ना, हम समझाएंगे कि ये कोलाइड्स है क्या। तो अब ध्यान दो, कह रहा कोलाइड एक सजातीय मिश्रण घोल है। क्या है, इसमें सब कुछ एक जैसा होगा, सजातीय होगा, जिसके भीतर घटक कण समान रूप से फैले होते हैं। यह निलंबन और सॉल्यूशन समाधान मतलब कि विलयन, क्या लिख दो, विलयन विलयन के बीच कहीं मौजूद है। यह नग्न आंखों से बामुश्किल दिखाई देखने होगा था, मतलब ये थोड़ा बहुत छोटे होते हैं। हमारे जो निलंबन था ना, निलंबन के जो कण होते हैं उसे जब इसमें मिला देते हैं तो ये घटक थोड़ा और छोटे होते हैं, और ऐसा होता है कि इसमें हम जिसके जो कण होंगे इनको बहुत मुश्किल से इसमें देख पाते हैं, मान लो कि शायद ना ही देख पाएंगे, ऐसी स्थिति में भी होते हैं। इनका जो आकार होता है दो नैनोमीटर से हजार नैनोमीटर के बीच में होता है। कितने बीच में होता है? दो नैनोमीटर से कितने? हजार नैनोमीटर के बीच। टिंडल प्रभाव का उपयोग करके इन्हें विलयनों से, किसे? विलयनों से अलग किया जा सकता है। मतलब क्या कह सकते हैं, टिंडल प्रभाव का उपयोग करके इन्हें विलयन से अलग किया जा सकता है। अगर हमें कोलाइड्स को और विलयन को अलग दिखाना है तो बस इसमें हमें टिंडल प्रभाव दिखा दो, आपको पता चल जाएगा कोलाइड्स है या नहीं कर रहा है। तो कहला है कोलाइड में विद्यमान कणों को कोलाइड कण कहा जाता है। जो कोलाइडी विलयन होते हैं ना, इसमें जो कण पाए जाएंगे ना, याद रखना जो क्या है वो निलंबित कण थे। क्या थे? जिसमें जो कण पाए जाते हैं उन्हें निलंबित कण कहते हैं। तो यहाँ पर जो कण पाए जाते हैं कोलाइडी विलयन में, कोलाइडल में जो भी कण पाए जाते हैं उन्हें कोलाइडल कण कहते हैं, याद रखना। इस प्रकार बनने वाले मिश्रण को कोलाइडल परिक्षेपण कहा जाता है। और इस प्रकार जो भी हमारा मिश्रण तैयार हुआ वो हमारा क्या होगा, कोलाइडियल परिक्षेपण कहा जाता है। ये बात याद रखना। ये कैसा होता है? सजातीय मिश्रण होता है, इसमें समान तरीके की चीजें मिलाई जाती हैं जिसके भीतर घटक का कण समान रूप से फैल जाता है और इसमें पूरे इक्वल रूप से पूरा फैल जाएगा, ये नहीं कि थोड़ा बहुत, ना ना ना, इसमें पूरा फैल जाएगा। पदार्थ की तीनों अवस्थाएं मिलकर कोलाइडीकरण का प्रकीर्णन करती हैं। ये बात भी याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब यहाँ पर हम कैसे इसको एग्जाम्पल करेंगे, जैसे एरोसॉल पाया जाता है। ये एरोसॉल क्या है? यह गैस के साथ ठोस या तरल का मिश्रण है। उदाहरण के लिए कोहरा, कोहरा आप देखें, कोहरा यह गैस के साथ ठोस या तरल का भी, आप कोहरा देखिए, कोहरा में हमारा गैस भी पाया जाता है, जल के भी कण पाए जाते हैं, धुएं के भी कण पाए जा रहे हैं, तो ये कई चीज़ों का मिश्रण है। अब बताओ इसमें आप पानी के कण को शायद ही देख पाए या बहुत ही मतलब कि कोशिश के साथ ही आप देख पाए, देख पाते हैं नहीं कर, तो ऐसा जो होता है इसे हम क्या कहते हैं, हमारा कोलाइडी कण है। क्या है? कोलाइडी कण है। यह तरल उदाहरण है के साथ ठोस का मिश्रण है, जैसे पेंट। क्या है? अब पेंट, अब पेंट में हम क्या डालते हैं, जो पेंट होता है उसमें हम ऑयल डालते हैं कि नहीं डालते, डालते कि नहीं डालते? अब ऑयल और पेंट इन दोनों का मिश्रण पूरा तैयार होता है। क्या होता है? ऑयल और पेंट का पूरा मिश्रण तैयार होता है। इसमें भी हम चीजें क्या है बहुत मुश्किल से अलग अलग देख पाती हैं, याद रखना। इसमें भी क्या है, समान रूप से चीजें मिलाई जाती हैं और इसमें हम तेल और ऑयल को अलग अलग देख नहीं सकते।
एक पायस, यह द्रव के साथ द्रव का मिश्रण है। ये क्या है? ये तरल का उदाहरण है, ये गैस के साथ ठोस के मिश्रण का उदाहरण था, ठीक। यह गैस के साथ ठोस और तरल का, किसका गैस है, गैस में हम ठोस मिला दे रहे हैं और लिक्विड को मिला दे रहे हैं। ये तरल का एक एग्जाम्पल था तरल। और एक पायस क्या है, इसमें द्रव के साथ द्रव का मिला रहे हैं, मतलब कि एक लिक्विड है हमारे पास और दूसरा लिक्विड मिला रहे हैं। अब क्या है, उदाहरण के लिए पानी में तेल मिला दो, अब ये पानी मिलाओ, अब तेल मिलाओ, कितना अच्छा एग्जाम्पल रहेगा। पानी में आप एक काम करिए, ये तो आपने किया भी होगा, आपसे पानी में तेल गिर जाए या तेल में पानी गिर जाए तो भैया उसमें दोनों चीज़ अलग अलग दिखाई देगी। पानी में तेल हमेशा हुआ तैरता हुआ दिखाई देता है। तो आप निरीक्षण करके बता देंगे, मान लो हमारा भैया ये तेल था, पानी है, ऊपर तेल भरा हुआ है, दोनों को हम बराबर से अलग अलग देख सकते हैं। अच्छा जेल, अब एक जेल की बात करते हैं, यह ठोस में तरल का मिश्रण होता है, जैसे जेली, जेली होता है ना, उसमें हम ठोस का क्या है, लिक्विड मिला देते हैं। तो अरे सबसे अच्छा एग्जांपल याद करो कि जब द्रव के साथ हम द्रव को मिला दें, क्या मिला दें, द्रव को द्रव मिला दें या गैस के साथ ठोस से द्रव को मिला दें, तो ये दो एग्जाम्पल आपके लिए बहुत बेहतरीन और आसान पड़ रहे हैं, इनको ढंग से याद करना। ये भी है बट थोड़ा कंफ्यूजन आ सकती है, बट आप उनको समझा दीजिएगा कि जैसे अगर हम तेल को और पानी को जब मिलाते हैं तो जो उनसे मिश्रण तैयार होता है वो कैसा होता है, मिश्रण होता है हमारे लिए। अब इसमें हम क्या सम, समझाती हैं, वो भी लिक्विड है वो भी लिक्विड है, मिलाकर हमने जो तैयार किया तो हमारा भैया वो कैसा मिश्रण होगा, कोलाइडल विलयन होगा। कैसा विलयन होगा, कोलाइडल विलयन होगा, ठीक। अब आगे देखो, इसके कुछ गुण हैं। करा कोलाइडिक को एक विषमांगी मिश्रण माना जाता है, बिल्कुल क्यों ना माने। हम इसमें, हमने ये बीकर में पानी भरा हुआ था, क्या भरा हुआ था, पानी। हमने खूब तेजी से हमने क्या किया, हमने सरसों का तेल लिया और बढ़िया ढपाक ढपाक डाल दिए, लेकिन कुछ देर बाद देख रहे हैं कि तेल आके ऊपर तैरने लगा। क्या लगा, तेल आके उसमें पंख बना के, पंख नहीं आए तो उसमें आके तैरने लगा, तेल ऊपर आ गई। जितना तेल आप चाहे जितना नीचे तक आप हिला डालिए, मिला डालिए, कुछ भी कर डालिए, कुछ समय बाद तेल क्या होगा, ऊपर आ जाएगा। तो वो कैसा मिश्रण होगा, विषमांगी मिश्रण होगा। कोलाइडे के कण नंगी आंखों से नहीं देखे जा सकते हैं। जो कोलाइडे के कण हो गए, अब जैसे कोहरा, सब देखो थोड़ा उस चीज में जाओ, अब कोहरा बताओ, ये मान लो कोहरा है, कोहरा में हमारा गैस है, हमारा क्या है, वाष्प है, नमी, धूल, धुआं, मतलब सब चीज भरा पड़ा है, लेकिन उसमें अब आप अलग-अलग चीजों को नहीं देख सकते हैं। इसमें आप किसी भी कंडीशन में आप दोनों सबको अलग-अलग नहीं देख सकते हैं। तो वही कह रहा है कि कोलाइडी के कण नंगी आंखों से देखे नहीं जा सकते। जो इसमें जो कण पाए जा रहे हैं, जो कोलाइडी कण है, उनको हम अलग तरीके से किसी भी तरीके में हम उसको अलग-अलग नहीं देख सकते हैं। कोलाइड्स में जो बिखरे हुए चरण कणों को व्यास लगभग एक हजार से अरे एक से सौ एन एम यानी हमारा वही नैनोमीटर के बराबर होता है। अच्छा, अन्य क्या चीज़ होती हैं, अन्य क्या गुण है हमारे इसके, अन्य गुण भी होते हैं ना हमारे, इसके बारे में देख लेते हैं। क्या कह रहा है, कोलाइड में बिना विक्षोभ छोड़े जाने पर बिखरे हुए कण नीचे नहीं बैठते हैं। मतलब एक बात जाने ना, अगर हम उसमें नॉर्मली जैसे पानी में एक जान लो, पानी में हम तेल डाल दें, क्या देंगे, पानी में अगर हम तेल डाल रहे हैं, अगर उसमें हम कुछ भी नहीं कर ले, चाहे जो अगर उसमें हम कुछ डिस्टर्बेंस नहीं उत्पन्न कर रहे हैं, तो वो कभी भी नीचे नहीं बैठेगा, तेल कभी भी नीचे नहीं जाएगा, कोई भी कंडीशन हो जाए। अगर हम इसमें विक्षोभ उत्पन्न नहीं कर रहे, उसको हिला उला नहीं रहे हैं या कुछ भी डिस्टर्बेंस नहीं ला रहे हैं, अगर हम उसमें तेल बस डाल दिए या कुछ वही कर दिए तो वो नीचे बैठने वाला नहीं है। फिर कर रहा है कोलाइड स्थिर मिश्रण है। अब इसमें बाजार लोग स्थिर मिश्रण है, अब कोहरा है, कोहरा में सब चीज़ मिल चुका है। अब तेल में कहते तो कि हाँ, तो एक बार हम इसमें जब तेल मिला देंगे ना, तो एक बार जान चाहे जितना हो तो पानी तो कुछ चीज़ में वही कर रहा है, ये स्थिर मिश्रण मिलने के बाद वो स्थिर रहेगा, यानी कि नीचे बैठ जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला नहीं। कोलाइड में धूल के कारण होते हैं, वाष्प होता है, क्या सब बैठ जाता है? बिल्कुल नहीं बैठता है। इसके अलावा कोलाइड में परिक्षिप्त चरण और परिक्षेपण माध्यम को निस्पंदन द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है। अब इसमें हम क्या है सोचे कि आप भैया तेल और पानी को मिला दिए हैं, ये कोहरा वोहरा है, हम इसको बढ़िया निस्पंदन के द्वारा अलग कर लेंगे, तो ये भी होने वाला नहीं है। निस्पंदन कर ले चाहे जो भी कर ले, इसके बाद इसमें इस तरह से चीज़ें अलग नहीं कर सकते, निस्पंदन तो कभी काम ही नहीं करेगा। इसके अतिरिक्त बिखरे हुए कण कोलाइड्स में ब्राउनियन गति को करते दिखाते हैं। ब्राउनियन गति वही ऐसे, ये ऐसे डिग जैक जिग जैक, मतलब ऐसे गति करते हुए दिखाई देते हैं, यानी ब्राउनियन गति करते हुए हमको दिखाई देते हैं। तो अब हमने तो पढ़ लिया, लेकिन इसके बीच में जो डिफरेंस क्या है, हम लोग थोड़ा कभी पूछ लेता है कि एग्जाम में क्वेश्चन क्या कि ये बताइए निलंबन और हमारा ये कोलाइड में मेन डिफरेंस क्या है, तब वहां पे यार बड़ा कंफ्यूजन आती है कैसे कैसे हम चार्ट बनाएं। मैं आपके सामने पूरा चार्ट बना के ला के रख दी हूँ, बस आपको देख लेना क्या क्या डिफरेंस होता है। निलंबन हमारा एक विषमांगी मिश्रण है, एक ये सजाती मिश्रण है, मतलब कि इसमें समान जाति वाले होंगे, एक जैसे नहीं होंगे, ना ही अलग अलग तरीके होंगे, सजाती होंगे, समान दिखने वाले होंगे, समान नहीं होंगे, समान दिखने वाले होंगे। यह अस्थिर है क्योंकि यदि उपचार न किया जाए तो यह कुछ समय के बाद ठीक हो जाता है। मतलब अगर इसमें हम धूल के कण जो मतलब कि हमने मिलाया है मिट्टी उट्टी या चौक मिलाई है, तो कुछ देर बाद क्या होता है, इसमें बैठ जाता था कि नहीं बैठ जाता, तो वही कह रहा है यह स्थिर है क्योंकि किसी भी समय अवधि के बाद यह स्थिर नहीं रहता है होता, मतलब कि चाहे कितना भी हो जाए कोई टाइम के बाद ये स्थिर हो जाएगा, नहीं कोहरा में कुछ भी हो जाए कुछ होने वाला नहीं है। क्या फिर आगे इसमें मौजूद कणों का व्यास लगभग एक हजार नैनोमीटर होता है। पॉइंट में याद रखना कि पूछा भैया इसको साइज कितना बड़ा होता है, कितना बहुत बड़ा होता है, कहा कितना एक हजार नैनोमीटर, तो कहा को हम कैसे देखेंगे, देखो आप एक रत्ती नहीं देख पाएंगे, बड़ा मुश्किल के साथ आप देख पाएंगे, मतलब एक थोड़ा थोड़ा देख पाएंगे, मतलब इतना भी नहीं कि आप इसको समझते हैं हाँ यार वो तो कुछ कुछ मिला मिला दिखाई दे रहा है, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, ये भी याद रखना। इसमें मौजूद कणों का व्यास एक से एक हजार नैनोमीटर के बीच में होता है, मतलब कि इनके बीच में ऐसा होता है एक हजार और यहाँ पर भी ऐसा।
यह टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करता है या टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित नहीं करता है। अब तेल है, तेल ऊपर बैठा है, को हमारा पानी नीचे है, तेल में डालोगे तो अलग दिखेगा, को हमारे पानी में डालोगे तो अलग दिखेगा। इसमें कोलाइडीकरण का जो हमारा टिंडल प्रभाव होता है ना, नहीं दिखेगा। मतलब पानी का जो रास्ता, जो हमारा प्रकाश का जो रास्ता होगा विलयन में, वो हमें प्रदर्शित नहीं होगा। आगे, इसे सूक्ष्मदर्शी से या नंगी आंखों से भी आसानी से देखा जा सकता है। यह नग्न आंखों से स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं होगा। हम ऐसे चाहें इसमें हम देख लें तो कोहरा और हमें कुछ दिखाई देने वाला नहीं रहेगा। यहाँ तक आज आपका क्या है, ये विलयन और कोलाइडीकरण के क्या है मेन डिफरेंस था। अक्सर बच्चों के यहाँ पे प्रॉब्लम आती थी, इसलिए मैं कहा कि कुछ भी हो जाए इन दोनों को तो अलग से मैं लेकर के जाऊंगा। जो मेरा बच्चा परेशान हो रहा है, ये कोलाइडीकरण क्या होता है, ये विलयन क्या है, उनके बीच के अंतर क्या है और इनका साइज क्या होता है, कैसे क्या दिखते हैं, इसको हमने क्या ढंग से एकदम से खत्म कर दिया। अब इसमें कोई भी आप, मुझे पता है कि इसमें कोई डाउट नहीं बचा। अगर डाउट बचा तो फिर से ओपन जाओ करो और फिर से एक बार वीडियो दे दो। किसी चीज़ को दोबारा करने से आपको एक चार बुक को चार बार पढ़ने से नहीं, अगर एक बुक को चार बार पढ़ दोगे तो ज़्यादा अच्छे तरीके से आ जाएगी। यानी आप चार लोग के वीडियोस देखने जगह इसी वीडियो को अगर चार बार देख लेंगे ना, जितना अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा उतना किसी भी तरीके से नहीं आ जाएगा। मैं केवल यही टॉपिक के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, आप जितना भी टॉपिक्स हो, आप जहाँ भी प्रॉब्लम होती है वहाँ पर पढ़ो। और ये बात और आपको जहाँ पर जो समझ में नहीं आ रहा हो कि सर इस टॉपिक पे आप एक वीडियो बना दीजिए, जो आपका होगा लगेगा हाँ तो हम बताना, मैं उस टॉपिक पे आपको वीडियो बनाऊंगा कि ये लो बच्चा आपके सामने परोस दिया, अब बताओ आप कहाँ पे दिक्कत आ रही, जहां पर आपकी दिक्कत आएगी वो दिक्कत हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो आज, आज की क्लास यहीं पर समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।